नमस्कार श्रोताओं, आज हम आपको मिलवाने जा रहे हैं देश ही नहीं बल्कि पूरे विश्व के ख्यातनाम कलाकार और आध्यात्मिक गुरु गोस्वामी गोकुलोत्सव जी महाराज जी से। पंडित जी नमस्कार।
नमस्कार।
पंडित जी, मैं जानना चाहूंगा कि akashvani की यात्रा आपकी कब शुरू हुई और कितने वर्षों से आप akashvani आ रहे हैं?
वो तो मुझे भी याद नहीं, क्योंकि मैं बहुत छोटा था और उस समय मैं यहाँ आया करता था और ये सिलसिला बनता गया।
जी,
और akashvani को सुनकर मैं ही नहीं कई कलाकार कानसेन बने और फिर तानसेन बने।
क्या बात है, वाह। पंडित जी, आप इतने जगह कार्यक्रम देते हैं पूरे विश्व में, सभी दूर, akashvani आकर गाना और बाकी जगह प्रस्तुति देना, क्या फर्क लगता है आपको?
जी। akashvani हमारी माँ है
वाह,
और akashvani ने जो हमें संगीतज्ञ के रूप में जन्म दिया है उसके हम इतने ऋणी हैं कि जितना आनंद और परमानंद akashvani पर गाने में आता है, अनुभव होता है, सभी कलाकारों से मिलना हो जाता है, तो ऐसा लगता है कि हम सरस्वती के मंदिर में आकर के बैठे हैं।
क्या बात है। पंडित जी, शास्त्रीय संगीत के उत्थान में akashvani का क्या योगदान मानते हैं आप?
शास्त्रीय संगीत में केवल akashvani का एक कॉपरेशन ही नहीं, एक यूनिक कंट्रीब्यूशन है, महत्वपूर्ण अलभ्य योगदान है। क्योंकि akashvani नहीं होता तो आज संगीत का और हर विधा का उतना प्रचार नहीं होता। तो इतनी सुविधा akashvani ने प्रदान की है। जिस प्रकार यूरोपियन कंट्रीज में, फार ईस्ट में, मिडिल ईस्ट में और अमेरिका वगैरह, कनाडा में आप देखिए लोग रेडियो सुनते हैं, क्योंकि उनको आवर्स टुगेदर घंटों तक काम करना पड़ता है। यदि वो टेली वॉच करेंगे, टीवी देखेंगे तो काम बराबर हो नहीं पाएगा, इसलिए वो रेडियो सुनते हैं और इसकी जो स्वर झंकृति से संगीत की जो उन्हें सुकून मिलता है, माइंड फ्रेश हो जाता है, बैटरी रिचार्ज हो जाती है, तो काम इतना ढंग से होता है कि वो पूरा रंग ही बदल देता है जीवन का।
वाह, क्या बात है, क्या बात है। आज पंडित जी के साथ में तबला संगत कर रहे हैं वरिष्ठ तबला वादक उल्लास राजन जी, और हारमोनियम पर संगत कर रहे हैं डॉक्टर मोहन मुंगरे, जिनका akashvani से बहुत पुराना रिश्ता रहा है। पंडित जी, आज आप akashvani के श्रोताओं को क्या सुनाने वाले हैं? हम चाहते हैं बंदिश की एक मुखड़ा।
जी, राग ललित में एक नई बंदिश है मेरी, उसका एक थोड़ा सा मुखड़ा मैं सुनाता हूं।
जी।
नैन भर देखो मेरी ओर, नैन भर देखो मेरी ओर, नैन भर देखो मेरी ओर, तुम्हारे चरण में मेरी ठोर, नैन भर देखो मेरी ओर।